यहाँ पे हमको एक रूम दिया गया है जिसकी लेंथ है 26 मीटर और विड्थ है 15 मीटर। इस रूम के फ्लोर पर हमको एक स्क्वायर कारपेट डालना है जिसकी साइड की लेंथ है 14 मीटर। तो हमको यहाँ पे फाइंड आउट करना है कि इस रूम का जो नॉट carpeted एरिया है वो कितना है। तो इसको फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे रूम के एरिया में से ये जो कारपेट का एरिया है इसको माइनस कर देंगे, तो हमारा जो ये नॉट carpeted एरिया है जिसको मैंने रेड पेन से सेट किया है वो निकल आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने राइट कर लिया है रूम एंड कारपेट। तो इधर रूम की जो डायमेंशन है उनको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ इसकी लेंथ, वो है 26 मीटर। इसकी विड्थ राइट कर लेता हूँ जो है यहाँ पे 15 मीटर। अभी निकाल लेते हैं इसका एरिया। तो एरिया कितना आएगा यहाँ पे, लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ से 26 मल्टीप्लाई 15, ये आ जाएगा 15 सिक्स ज़ा नाइन्टी एंड टू ज़ा थर्टी और nine thirty nine, three ninety metre square. Carpet का एरिया निकालते हैं यहाँ पे, तो इसकी जो साइड की लेंथ है वो कितनी है, वो है 14 मीटर। तो इसका एरिया निकाल लेते हैं। तो एरिया कैसे आएगा, साइड मल्टीप्लाई साइड, ठीक है ना। कारपेट कैसी है, स्क्वायर कारपेट है, तो 14 मल्टीप्लाई 14, ये आ जाएगा यहाँ पे 196 मीटर स्क्वायर। तो हमको निकालना है अनकारपेटेड एरिया, ठीक है। तो मैं राइट कर देता हूँ नॉट carpeted एरिया, ठीक है। तो ये कैसे आएगा, ये आएगा रूम के एरिया में से माइनस करके कारपेट के एरिया को। तो मैं राइट करूंगा यहाँ पे area of room, area of room minus area of carpet. तो ये आएगा 390 माइनस 196। तो जब 390 में से 196 माइनस करेंगे तो ये आएगा 194 मीटर स्क्वायर। तो ये हमारा अनकारपेटेड एरिया।